दोस्तो मैं इस भीडिएयो में बताने वाला हूँ कि माठर कैसे निकाला जाता है और कितना टाइट होने पर निकाला जाता है इस से पहले मैं बता दूँ अभी तक जितना भीडिएयो बनाएं सब वीडियो माटर के खेती के बारे में ही बता है और ये खेती कैसे होता है इसमें खाद कितना लगता है और कितना जमीन में कितना ये खाद और ये पानी किस हिसाब से लगता है सभी बात हम वीडियो में अपलोड करते रहे और खेती के बारे में सभी यह एक एक चीज के बारे में वीडियो अप्लोड करते रहें तो अब जो है यह कैसे यह निकाला जाता है इसमें से वह बताने वाला हूं उससे पहले कि आपको बता दूं मेरा वीडियो को लाइक शेयर सस्क्राइब करना ना भोले चलिए देखते ह देखे यह जो है मतर निकलने लगा है इसी हिसाब से एक टाइट चिम्री को निकालना पड़ेगा निकालने के बाद इस तरह यह देखे कितना प्यारा और कितना मस्त चिम्री है देखे और यह इस तरह बोरी में कट्टा में डाल देना है देखे कितना लंबा और कितना मस्त चिम्री हो गया है और यह जानते हैं यह जो है 25 अक्टूबर को रुपनी हुआ था और आज 18 दिसंबर है माल निकलना चालू हो गया है और यही एक माटर का खेती है कि इतना जल्दी पैसा आना चालू हो जाता है का अर यह जो है इस तरह निकाल लेने के बाद एक एक छिम्री को एक माटर को निकालने के बाद सीधा हो कि इसको जो है पहले इसका छटाईया भी करना पड़ेगा ये तो चीडिया भी फोर फाड़ देता है और कीडा मकुडा भी लग जाता है तो इसका देख भल तो किया जाता है लेकिन फिर भी लग जाता है उसके बाद ये जग के एक जगा में फिरेश करके इसको दाना भी देखे कितना प्यारा प्यारा दाना हो गया है इसको फिरेश करके इसका ये जो जो डेमिज माटर है इसको निकाल देना पड़ेगा और नहीं तो फिर आधा दाम ही लगेगा मार्किट में वो निकालेगा तो और ये देखे मटा का खेती अगदम आराम से हो भी जाएगा और शांत में ये जो मक्का है इसमें कोई नुक्सान नहीं होगा ठीक है दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेर, सब्सक्राइब करना नहीं